Hello guys, this is Naqeeb Shinwari and you are watching my channel. और आज की वीडियो में हम आपसे बात करेंगे stolenphone के बारे में। अगर आपका mobile chori ho jaye या गुम हो जाए तो क्या करना चाहिए। वैसे गाइस, लोगों के जहन में दो सवाल होते हैं कि अगर मेरा mobile चोरी हो गया तो उसमें मेरा बड़ा कीमती डेटा है, उस डेटा का क्या होगा। अगर आप andriod यूज़र हैं और आपका mobile chori ho gaya है तो गाइस आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने mobile पे कोई पासवर्ड या पैटर्न या कुछ भी लगाया है, स्ट्रॉन्ग पैटर्न या पासवर्ड लगाया है, तो इस सूरत में अगर आपका mobile अगर चोर अगर खोलता भी है तो मुश्किल से वो खोल पाएगा, नहीं खोल पाएगा। जब तक वो सॉफ्टवेयर वाले के पास जाता नहीं है तब तक उसकी सिक्योरिटी ब्रेक नहीं कर सकता। मतलब अगर आपके पास andriod का सैमसंग का फ़ोन है, वीवो का है, ओप्पो का है, इस तरह से कोई भी ब्रांडेड फ़ोन है, उसकी सिक्योरिटी वो ब्रेक नहीं कर सकता अगर आपने स्ट्रॉन्ग पासवर्ड लगाया है। मतलब ज़्यादातर लोग ऐसे करते हैं कि ज़ीरो ज़ीरो पासवर्ड लगा देते हैं, एक दो तीन चार पासवर्ड लगा देते हैं। तो गाइज इस तरह से आपको बिल्कुल भी नहीं करना, आपको स्ट्रॉन्ग पासवर्ड लगा के रखना है। इससे आपकी जो है ना सिक्योरिटी भी सेफ रहेगी। अगर आपका mobile चोरी होता है तो वो इस पासवर्ड को ब्रेक नहीं कर सकता। एक सूरत है पासवर्ड को ब्रेक करने का, जब तक वो सॉफ्टवेयर वाले के पास जाता नहीं है, वहाँ पे वो अप-, अपना mobile देता नहीं है, तब तक उसकी सिक्योरिटी जो है ना वो ब्रेक नहीं कर सकता। मतलब अगर उसने वो पासवर्ड ब्रेक भी कर दिया तो mobile फ्लैश हो जाएगा, उसमें आपका कीमती डेटा नहीं रहेगा। ये जहन में रख लें। काफ़ी लोग ये सवाल मुझसे बार-बार करते हैं कि भाई उसमें मेरा डेटा होगा mobile में। Mobile में डेटा चला जाता है क्योंकि अगर सिक्योरिटी ब्रेक करनी है तो mobile को फ्लैश करना पड़ता है। Mobile फ्लैश होने के बाद उसमें जो है ना कोई भी डेटा नहीं बचता। गाइस अगर आप एक iphone यूज़र हैं तो आपको पैनिक होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, आपका कीमती डेटा बिल्कुल सेफ है। गाइस अगर आप ये समझते हैं कि वो सिक्योरिटी ब्रेक कर देगा तो इस तरह से बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। जितने भी, अ, पुराने मॉडल है iphone seven, eight, eight plus, X S तक जो है ना सिक्योरिटी ब्रेक कर सकता है, मतलब बाईपास कर सकता है। एक, अ, सादा अल्फाज में आपको बता दूं कि बाईपास कर सकता है iphone एक्स तक, इससे ऊपर जो है ना वो बाईपास नहीं कर सकता, आपका mobile यूज़ नहीं कर सकता। अगर बाईपास करता भी है तब भी जो है ना उसको कुछ भी डेटा वगैरह कोई भी उसको मिलने वाला नहीं है। जस्ट वो उसमें आपको जस्ट वो नई आईडी डालेगा, उसके बाद वो यूज़ करेगा। इस तरह से लोग बाईपास करते हैं, लेकिन वो भी iphone एक्स तक, इससे ऊपर नहीं कर सकता। अभी आते हैं कीमती बात के ऊपर कि अगर आपको अपना mobile जो है ना रिकवर करवाना है या आपको mobile जो है ना फ़ौरन जो है ना वो ब्लॉक करवाना है तो क्या करना चाहिए। गाइज एक वेबसाइट है, pta की वेबसाइट है, उस पर भी आप कंप्लेन कर सकते हैं, लेकिन वो भी पेचीदा मामला है। तो इससे अच्छा मैं आपको आसान अल्फाज में समझा देता हूँ। सिंपली गाइज आपको कॉल करनी है, मैं आपको कॉल नंबर जो है ना मेंशन कर देता हूँ, लेकिन गाइज आपको कॉल मिलाने से पहले ये आपको मैं लिस्ट बता देता हूँ, ये लिस्ट आपके सामने होनी चाहिए। मतलब हर चीज़ जो है ना अगर आपको फ़ोन पूछी जाए तो आपको उस वक्त पता होना चाहिए, मतलब सामने रखी होनी चाहिए। तो गाइज सबसे पहले आपको जो है ना डबल वन ज़ीरो टू पे जो है ना वो कॉल करनी है। गाइज ये C P L C number है, इस पर आपको कॉल करनी है। तो गाइज कॉल पे जब आप बात करेंगे तो आपके पास जो है ना सामने हर चीज़ रखी होनी चाहिए। तो क्या क्या चीज़ें आपके पास होनी चाहिए वो मैं आपको बता देता हूँ। नंबर वन पे अगर आप andriod या iphone यूज़र हैं तो गाइज आपके पास बॉक्स जो है ना mobile का वो सामने होना चाहिए। गाइज उसके ऊपर ई एम आई नंबर वगैरह लिखा होता है। तो गाइज जब आप C P L C number पर कॉल करेंगे तो गाइज ये पाँच से दस मिनट में ही ये कार्रवाई हो जाती है, मतलब ब्लॉक भी हो जाता है और ट्रेस पर भी लग जाता है और आपको कंप्लेन नंबर भी मिल जाता है। तो गाइज सबसे पहले आपको डबल वन ज़ीरो टू पे कॉल करनी है। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि आपके साथ जो है ना क्या हादसा हुआ है। तो गाइज आपको उसको डिटेल बतानी है कि मुझे मेरा mobile जो है ना इस वक्त चोरी हो गया है या गुम हो गया है। टाइमिंग बतानी है किस टाइमिंग पे जो है ना आपका mobile चोरी हुआ है। उसके बाद आपसे I M E number जो है ना वो पूछा जाएगा। तो गाइज आपके सामने बॉक्स होना चाहिए, तो वो आपको सोलह डिजिट्स का जो है ना आपको दोनों ई एम आई नंबर वगैरह बताने हैं। फर्स्ट भी बताना है, सेकंड भी बताना है। उसके बाद जो है ना आपको mobile का जो है ना कलर भी बताना है। ये आपको फ़ौरन फ़ौरन बताना है, आपको इसमें टाइम नहीं लेना, ठीक है गाइज। उसके बाद आपको कलर का बताना है कि मेरे mobile का ये कलर है, ग्रीन है, रेड है, जो भी है आप उसको कलर बताना है। इसके अलावा आपको अपना आइडेंटिटी कार्ड जो है ना वो सामने रखना है, अपना नाम बताना है, उसके बाद अपना फुल एड्रेस बताना है, उसके बाद हाउस नंबर भी बताना है आपको। गाइस ये सारी डिटेल जो है ना आपसे पूछी जाएगी। उसके बाद जो है ना अपना फ़ोन नंबर भी बताना है और जो mobile chori hogaya ha उसमें जो सिम लगी है उसका नंबर भी आपको बताना है। और गाइज इसके अलावा जो mobile चोरी हुआ है उसकी टाइमिंग भी बतानी है कि मतलब छः बजे चोरी हुआ है, पाँच बजे चोरी हुआ है, या जो भी टाइमिंग है वो आपको एग्जैक्ट टाइमिंग बतानी है। तो गाइज ये सारी चीज़ें जो है ना आप बताएंगे, उसके बाद जो है ना आपको एक कंप्लेन नंबर मिलेगा। अगर कंप्लेन नंबर ना भी मिले तो आप उनसे पूछे कि भाई मेरा कोई कंप्लेन नंबर है, तो आप उसको कंप्लेन नंबर भी बताएंगे। तो कंप्लेन नंबर जो है ना आपको मिल जाएगा। उससे उसके बाद जो है ना आप पूछ सकते हैं कि यार ये मेरा जो फ़ोन है ये ट्रेस कर दें। आप ट्रेस भी करवा सकते हैं, आप ब्लॉक भी करवा सकते हैं। तो गाइस इससे ये फ़ायदा होगा, कल को आपका mobile कोई बेच नहीं सकता। मतलब अगर किसी शॉप वाले के पास जाता है तो गाइस उनके पास जो है ना पूरा सिस्टम होता है, हर चीज़ होती है, वो डी वी एस के थ्रू जो है ना mobile को चेक कर सकते हैं कि ये mobile चोरी का है या ये mobile ट्रेस पे लगा है, सारी चीज़ें जो है ना उसमें बता देगा। तो गाइज़ ये चीज़ें जो है ना आप नोट कर लीजिएगा, ये आपके लिए बिल्कुल आसान है। आपको पुलिस के पास अगर जाना चाहते हैं तो चले जाएं, अगर आपके ताल्लुकात वगैरह हैं चले जाएं, लेकिन सबसे सिंपल जो है ना मैंने आपको बताया है। इस तरह से जो है ना अब आप जो है ना अपना mobile ट्रेस भी करवा सकते हैं, अपना mobile ब्लॉक भी करवा सकते हैं, हर चीज़ जो है ना आप इसी के थ्रू करवा सकते हैं। तो गाइज़ ये थी आज की वीडियो। अगर आपको इसी से रिलेटेड कुछ भी सवाल पूछना है तो गाइज़ आप पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा आपको जो है ना इसका जल्द से जल्द जो है ना उसका जवाब दे सकूं। तो गाइज़ आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर आप चैनल पर न्यू हैं और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि इस तरह से इन्फॉर्मेटिव वीडियोस जो है ना आपको मिलती रहें। अब तक के लिए इतना ही। अपने दोस्त NaqeebShinwari को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।